Hello everyone, मैं डॉक्टर Tanuja kumari आप सभी का स्वागत अपने यूट्यूब चैनल पे करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि मैंने जितने भी अपने वीडियोस अपलोड किए हैं यूट्यूब चैनल पे और मेरे जितने भी पोस्ट हैं मेरे ब्लॉग पे, जिसका एड्रेस है at the rate of toppers touch, आपके लिए मददगार साबित हो रहे होंगे। इसी प्रकार मेरे साथ जुड़े रहिए और जितने भी आगे आने वाले वीडियोस हैं, अगर आप उससे लाभ उठाना चाहते हैं तो कृपा कर जितने भी मेरे वीडियोस हैं उसे अंत तक देखें, क्योंकि मेरा ये प्रयास रहता है कि जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हों, यूजी पीजी एग्जाम्स हों या फिर कंपटीशंस के एग्जाम्स में, उसका समावेश मैं अपने वीडियो में कर सकूं। अब मैं आती हूं अपने आज के विषय पे, जिसका टॉपिक है the administrative structure of Delhi Sultanate. यदि हम प्रशासनिक तंत्र के विषय में, दिल्ली सल्तनत के विषय में बात करते हैं, तो यहाँ पे ये कहा जा सकता है कि दिल्ली सल्तनत का जो शासन रहा था वह अब्बासी खलीफा के अनुसार ही भारत में प्रशासनिक तंत्र को स्थापित करने का रहा था। जिस प्रकार से खलीफाओं को यहाँ पे बहुत अधिक महत्व दिया जाता था, तो माना ये जाता था कि जितने भी दिल्ली सल्तनत के शासक हैं उसके प्रधान जो रहे थे वो खलीफा ही रहे थे और वो प्रतिनिधि के तौर पे भारत में शासन कर रहे हैं। अब अगर हम बात करते हैं प्रशासनिक तंत्र के विषय में, तो यहाँ पे ये जरूर कहा जा सकता है कि प्रारंभिक तौर पे जो सुल्तान रहे थे दिल्ली सल्तनत के, स्पेशली जैसे इल्तुतमिश ने खुतबा प्राप्त किया था अब वहाँ खलीफा से बगदाद के, और इसके पश्चात भी हम देखते हैं कि खलीफाओं से उनका जो समर्थन प्राप्त करना वो जारी ही रहा था दिल्ली सल्तनत के शासकों के द्वारा, परंतु वो बाद में नाम मात्र का बन के रह गया था। और दिल्ली सल्तनत के शासकों ने अपने अनुसार समय समय परिवर्तन करते हुए प्रशासनिक तंत्र में भारत में दिल्ली सल्तनत के अधीन प्रशासनिक तंत्र को स्थापित करने का प्रयास भी किया था। अब यहाँ पे यदि हम बात करते हैं कि जो सुल्तान के विषय में, तो जो भी प्रशासनिक तंत्र रहा था दिल्ली सल्तनत का, उसमें सुल्तान जो होते थे वो सबसे उनका स्थान सर्वोपरि होता था और वो माना जाता था कि ईश्वर के प्रतिनिधि के तौर पे शासन कर रहे हैं भारत पे। इसके बाद में सुल्तान का जितना भी निर्णय होता था वो हम कह सकते हैं कि अंतिम होता था, कोई भी विभाग रहा हो प्रशासनिक तंत्र का, और इनकी आज्ञा को सुनना सभी लोगों के लिए आवश्यक होता था। इसके पश्चात में जो सबसे महत्वपूर्ण क्लास आता है वो है आमिर वर्ग का या नोबिलिटी का। आमिर वर्ग के जो लोग होते थे इनका बहुत अधिक हस्तक्षेप भी होता था प्रशासनिक तंत्र में। जितने उच्च अधिकारी होते थे वो आमिर वर्ग से ही आते थे और जितने भी महत्वपूर्ण फैसले प्रशासनिक तंत्र के लिए जाते थे वो इनके परामर्श के बिना नहीं संभव था।
अब जैसे कि हम देखते हैं कि आमिर वर्ग और सुल्तान के पश्चात बहुत सारे ऐसे मुख्य अधिकारी भी रहे थे जिनका हम कह सकते हैं कि बहुत बड़ा योगदान रहा था दिल्ली सल्तनत के प्रशासनिक तंत्र को चलाने के लिए। जैसे कि मैं कुछ यहाँ पे जो अधिकारी प्रमुख रहे थे उनका मैं नाम यहाँ पे लेना चाहूंगी। जैसे वकीलेदार थे आमिर हाजिब और नुकीबुल नुकबा, ये जो थे बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखते थे अधिकारियों के तौर पे और इनका परामर्श सुल्तान सुनते सुनते भी थे। अब हम जब बात करते हैं महत्वपूर्ण अधिकारियों के पश्चात तो हम लोगों को ये देखने को मिलता है कि जो मंत्रिमंडल था उसका स्थान आता है अधिकारियों के पश्चात में। जितने भी मंत्रिमंडल में अधिकारी रहते थे इनकी संख्या बहुत अधिक ही रहती थी और सुल्तान को ये लगातार सूचना देने का, परामर्श देने का और सुल्तान की आज्ञा का पालन करने का कार्य करते थे। अब जैसा कि हम देखते हैं यहाँ पे कि जो सबसे प्रमुख जो थे मंत्रिमंडल में हम कह सकते हैं अधिकारी के तौर पे वो नायब रहे थे। नायब जो है जब भी सुल्तान कोई भी युद्ध में रहते थे लिप्त, उस समय में देखा ये गया है या जब भी कमजोर शासक होते थे तो नायब का जो पद होता था वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता था और कई मामलों में हम देखते हैं कि वो सुल्तान के प्रतिनिधि के तौर पे भी राज दरबार में और शासन तंत्र में कार्य भी किया करते थे। इसके पश्चात जो सबसे महत्वपूर्ण पद आता है वो wazir का रहता है। wazir का जो विभाग था उसे कहा जाता था Diwan I wizarat, और Diwan I wizarat का कार्य होता था या हम कह सकते हैं कि जो प्रधानमंत्री का रोल होता है उसको निभाने का काम wazir किया करते थे और जितने भी अर्थव्यवस्था से रिलेटेड जितने भी फैसले लेने होते थे वो Diwan I wizarat के द्वारा ही लिया जाता था। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट विभाग रहा था प्रशासनिक तंत्र में वह था Diwan I insha का, क्योंकि Diwan I insha का बहुत अधिक इम्पोर्टेंस इसलिए भी हो जाता है क्योंकि जितने भी iqtadar थे और बाहर वैदेशिक जितने भी मामले थे, जो भी पत्राचार होता था उसकी देख रेख करना, किस प्रकार से कौन से पत्र को या सूचनाओं शासक तक किस प्रकार पहुंचाना है, यह सुनिश्चित करने का कार्य Diwan I insha का हो जाता था। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट हम देखते हैं विभाग या पद जो आता है वो था Diwan I rasalat का। Diwan I rasalat का कार्य होता था कि जितने भी वैदेशिक मामले हैं, जो राजदूत आते थे भारत में या भारत से बाहर जितने भी राजदूत भेजे जाते थे, ये सभी ही मामलों की देख रेख करने का जो कार्य होता था वह Diwan I rasalat के अधीन ही हुआ करता था। नेक्स्ट अन्य जो विभाग रहा था महत्वपूर्ण दिल्ली सल्तनत के प्रशासनिक तंत्र में वह था अरीजे मुमालिक का। एक प्रकार से यहाँ पे ये भी कहा जा सकता है कि सबसे महत्वपूर्ण विभागों में से भी एक रहा था, क्योंकि यहाँ पे जो है सेना का रख रखाव, सेना को या सैनिकों का रख रखाव किस प्रकार से किया जाएगा, जैसे कि अलाउद्दीन खिलजी के समय में हम देखते हैं कि ये जो विभाग था वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जो दाग और हुलिया का जो कार्य प्रारंभ किया गया था अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, यह अरीज ममालिक के देखरेख में ही हुआ करता था। जितना भी जो धन लूट के आता था युद्ध के दौरान, जिसको कि हम खुम्स के तौर पे जानते हैं, उसको विभाजित किस प्रकार से किया जाएगा सैनिकों के बीच में और सुल्तान के बीच में, इसको निर्धारण करने का काम भी अरेजी ममालिक के द्वारा किया जाता था। जैसा कि अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में हम देखते हैं कि जो खुम्स का विभाजन था वो ठीक उल्टा हो गया था। फोर बाई फिफ्थ पार्ट जो था वो शासक के पास जाता था और एक बटा जो पांच भाग था वो सैनिकों के बीच में वितरित किया जाता था। कौन से घोड़े, किस नस्ल के घोड़े कहाँ से मंगवाए जाएंगे, उसका भी निर्धारण अरीज ममालिक के द्वारा ही किया जाता था। नेक्स्ट, जो न्यायिक तंत्र या प्रशासनिक तंत्र के विषय में जब हम बात करते हैं तो जो उससे रिलेटेड विभाग रहा था उसको काजी उल कुजात भी कहा जाता था। इसका कार्य ही होता था या वो केंद्र हो या प्रादेशिक या प्रांतीय जितने भी क्षेत्र थे वहां न्यायिक मामलों की देखरेख करना, ये काजी उल कुजात के अधीन ही होता था। कई जगह हम देखते हैं कि जो इसके प्रधान होते थे वो सदर उस सुदूर भी हुआ करते थे। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट हम कह सकते हैं कि जो विभाग रहा था दिल्ली सल्तनत में वह रहा था मजलिस ए खलवत का। इसका कार्य ही होता था कि सुल्तान को जितने भी परामर्श देने के जो कार्य होते थे वह इन्हीं के द्वारा, मजलिस ए खलवत के द्वारा ही, खलवत के द्वारा ही किया जाता था। मजलिस ए खलवत के विषय में कहा जाता है कि इसकी संख्या बहुत बड़ी रही रहती थी और राज दरबार में हमेशा ये शासक के बगल में ही होते थे और लगातार परामर्श देने का कार्य सुल्तान को करते थे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट या हम कह सकते हैं जिस प्रकार से अरीज मुमालिक बहुत अधिक महत्व रखता है प्रशासनिक तंत्र में, ठीक इसी प्रकार से बरीद मुमालिक का भी बहुत अधिक महत्व था दिल्ली सल्तनत के प्रशासनिक तंत्र में। यहाँ पे बरीद मुमालिक जो था इसका कार्य होता था कि जितनी भी सूचनाएं हैं वो शासक तक पहुंचाना, गुप्तचर विभाग की देखरेख या कौन कौन से गुप्तचर होंगे, कैसे उनकी नियुक्ति होगी, इसका निर्धारण बरीद मुमालिक के द्वारा ही किया जाता था। साथ ही साथ डाक चौकियों का जो निर्माण होता था वह भी इसी विभाग के अधीन रहा करता था। हम लोगों को देखने को मिलता है कि इस विभाग के अधीन बहुत अधिक हम कह सकते हैं कि लोग कार्य किया करते थे और अलग अलग हम लोगों को पद का नाम मिलता है बरीद मुमालिक के अधीन जो काम किया करते थे। जैसे कि वकील दरमहल थे, बारबाख, आमिर हाजिब, आमिर मजलिस, ये सभी जो है वो बरीद मुमालिक के अधीन ही काम किया करते थे। और यहाँ पे गुप्तचर विभाग को किस प्रकार से सुचारू रूप से चलाया जाए उसमें मदद किया करते थे। अब नेक्स्ट जो सबसे इम्पोर्टेंट विभाग हम कह सकते हैं या यहाँ पे कहा जा सकता है कि अन्य विभाग जो इम्पोर्टेंट रहे थे दिल्ली सल्तनत के प्रशासन में, वह था सर ए जानदार का। सर ए जानदार बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट हो जाता है क्योंकि जो सुल्तान के अंगरक्षक होते थे उसको अपॉइंट करने का काम, कौन कौन से अंगरक्षक सुल्तान के पास होंगे या उसके अधीन कार्य करेंगे, इसका निर्धारण करने का काम सर ए जानदार होते थे। एक प्रकार से कहा जा सकता है कि ये अंगरक्षकों के प्रधान के तौर पे काम करते थे। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट एक और पोस्ट हो जाता है वह था आमिर आखुर का। यहाँ पे ये जितने भी जो स्टेबल है या अस्तबल जो होता था उसके प्रधान थे। कौन से घोड़े, कौन नस्ल के घोड़े होंगे, कहाँ से मंगवाए जाएंगे, कौन से नस्ल के घोड़े सेना में भेजे जाएंगे, ये सभी का निर्धारण किया जाता था आमिर आखुर के द्वारा। इसके अलावा भी हम लोगों को देखने को मिलता है कि अन्य विभाग जैसे रहे थे, दीवान ए वक्फ का था जो कि जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा स्थापित किया गया था और इसका कार्य होता था कि जितना भी व्यय होता था राजकोष से उसका पूरा ब्यौरा तैयार करके रखना और शासक के पास में लेके जाना। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट विभाग था आमीरी कोही का या दीवानी आमीरी कोही का, जिसकी स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में की गई थी, जिस समय दुआब में अतिरिक्त कर या टैक्सेशन ऑफ दुआब जो एक्सपेरिमेंट था मोहम्मद बिन तुगलक का, उस समय में इसको स्थापित किया गया था। वकील दर दर महल जो थे वो भी बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट रहा था और इसका कार्य होता था कि राज दरबार में अपनी सेवाओं को प्रदान करना। इसके अलावा जो अन्य हम लोग जो देखते हैं विभाग या पोस्ट जो रहे थे वह था आमिर शिकार का। आमिर शिकार जो था पोस्ट, वो जब भी कोई सुल्तान शिकार पे निकलते थे तो उसका इंतजाम करना और कहाँ पे किस प्रकार से सुरक्षित सुल्तान जा पाए शिकार पे, वहां पे जाकर शिकार के दौरान भी इंतजाम करना, ये सभी कार्य आमिर शिकार का हुआ करता था। यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिलता है अन्य जो एक और पद है वो आमिर मजलिस का है। इसका कार्य होता था कि जितने भी उत्सवों का आयोजन होता था राज दरबार में या साम्राज्य में, उसका देख रेख आमिर मजलिस ही किया करते थे। अन्य जो इम्पोर्टेंट पोस्ट हो जाता है वह था शहनाई पिल का। इसका काम होता था कि जो सेना में हाथी होते थे उसकी देख रेख करना और उसको सेना में किस प्रकार से भेजा जाए इसका निर्धारण करना। दीवाने बंदगानी नाम का भी हम लोगों को एक विभाग का हम लोगों को उल्लेख मिलता है फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल के समय में। दीवानी बंदगानी जो था वो कौन से गुलामों का उनको चुनना, उनको ला करके कार्य में लगाना, कौन कौन से गुलाम जो रहेंगे राज दरबार में उसका निर्धारण करना, जितने भी गुलाम थे उनके रख रखाव का कार्य करना, वेतन देना, ये सभी देख रेख जो होता था वो दीवाने बंदगानी के द्वारा किया जाता था। इसके अलावा हम लोगों को दो और इम्पोर्टेंट विभाग का जो है वो जानकारी मिलता है पोस्ट का, वह था मुशरिफ ए मुमालिक का, जिसको कि महालेखाकार कहा जाता है। ये मुशरिफ ए मुमालिक जो थे वो प्रांत में और केंद्र में जितनी भी आय व्यय होती थी इसका लेखा जोखा रखने का कार्य इन्हीं के द्वारा किया जाता था। और मुस्तफ़ी ए मुमालिक जो विभाग या पद जो रहा था उसको महालेखा परीक्षक कहा जाता था और इसका काम होता था कि जो मुशरफ ए मुमालिक के द्वारा कार्य किया गया है उसकी जांच करना। तो यहाँ ये दोनों जो पोस्ट रहे थे, मुशरफ ए मुमालिक का और मुशरफ ए मुमालिक का, ये दोनों ही हम कह सकते हैं कि बहुत ही इम्पोर्टेंट रहा था, क्योंकि अर्थव्यवस्था का कहीं ना कहीं पूरा कंट्रोल इनके अधीन हो जाता है, क्योंकि आय और व्यय का जितना लेखा जोखा या रिकॉर्ड जो प्रिपेयर होता था वो इनके अधीन ही रहा करता था। अब जब हम बात करते हैं प्रशासनिक तंत्र के विषय में, तो यहाँ पे सैन्य प्रबंधन के विषय में भी बात करना होगा। सेना के लिए या इसकी देख रेख के लिए हम देख सकते हैं यहाँ पे कि Diwan I arz जो है उसकी नियुक्ति की जाती थी और अरीज ए मुमालिक भी यहाँ पे कार्य किया करते थे। इसके अलावा जो हम लोगों को और अन्य जो हम देखते हैं कि अधिकारियों की जो हम लोगों को सूचना प्राप्त होती है या जानकारी प्राप्त होती है वो है बरीदे लश्कर का, जो कि सूचना राजधानी तक या शासक तक पहुंचाने का कार्य करते थे। सैन्य प्रबंधन में कौन कौन सी सेना होगी उसका निर्धारण करना, सैनिकों को चयन करना, उनको प्रशिक्षण देना, जैसे कि अलाउद्दीन खिलजी के समय में दाग और हुलिया का जो सिस्टम प्रारंभ हुआ था उसको ठीक प्रकार से लागू करना, ये सभी देख रेख करने का कार्य जो होता था वो अरीज मुमालिक के अधीन ही हुआ करता था। इसके अलावा जो न्याय प्रशासनिक तंत्र के विषय में यदि बात की जाए तो हम लोगों को ये देखने को मिलता है कि इल्तुतमिश के शासनकाल के समय से ही जो न्यायिक तंत्र था उस पर बहुत विशेष ध्यान दिया जाता था। रजिया सुल्तान भी जो थी वो न्यायिक प्रशासन की ओर या न्याय देने में विश्वास रखती थी। इस वजह से भी प्रशासनिक तंत्र में जो न्याय व्यवस्था था वो बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है, जिसमें कि न्यायिक प्रशासनिक तंत्र में हम देखते हैं कि जो सुल्तान होते थे वही उसके प्रधान भी हुआ करते थे। इसके अलावा जितने भी मामले होते थे वो पहले हाजिब के पास जाया कर जाया करता था। हाजिब में से अगर कोई भी इसके फैसले से संतुष्ट कोई व्यक्ति नहीं होता था तब वो अपने जितने भी जो मामले थे वो ले करके काजी ए मुमालिक के पास में जा सकता था। काजी ए मुमालिक जो है वहां पे उनका जो फैसला होता था वो अंतिम होता था और यदि कोई इससे खुश नहीं होता था काजी ए मुमालिक के फैसले से तो वो अपना जो है फरियाद लेकर के सुल्तान के पास में जाता था और यहाँ पे सुल्तान का जो निर्णय होता था वो अंतिम होता था। जितने भी दीवानी मामले थे उसको दीवानी कजा जो होते थे उसकी देखरेख करने का कार्य किया करते थे। तो यहाँ पे ये देखा जा सकता है कि जो न्यायिक व्यवस्था था उसको भी सुचारू रूप से स्थापित करने का प्रयास किया गया था। गांव लेवल में हम देखते हैं कि जो पंचायत थे वही वहां पे आपराधिक मामलों की निपटारा किया करते थे। और यदि हम बात करते हैं पुलिस विभाग के बारे में तो पुलिस विभाग के जो प्रधान होते थे उसका कोतवाल कहा जाता था। कोतवाल का कार्य होता था कि जितने भी आने वाले लोग थे शहरों में, आने और जाने वाले का पूरा एक रिकॉर्ड मेंटेन करना, ये कोतवाल का ही कार्य होता था।
जेल का बहुत अधिक प्रबंधन का हम लोगों को जानकारी नहीं मिलता है दिल्ली सल्तनत में, परंतु जो किले थे उन्हें ही रूपांतरित कर दिया गया था जेलों के तौर पे। और यहाँ पे जो कोतवाल था इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है, क्योंकि जितने विदेशी भी आते थे राजधानी में या साम्राज्य में, उसका पूरा रिकॉर्ड रखना और जांच करना, ये पूरा कार्य कोतवाल का ही हो जाता था। अर्थव्यवस्था की ओर भी या किस प्रकार से अधिक से अधिक राजकोष में धन आए या आय का स्रोत बना रहे, इसको सुनिश्चित करने के लिए दिल्ली सल्तनत के शासकों ने कई प्रकार के कर साम्राज्य के लोगों पर लगाया था। इसमें प्रमुखतः जो कि हम कह सकते हैं कि इस्लामी कानून से समर्थन रखते थे, उसी के अनुसरण करते हुए जितने भी कर थे उसको लगाया गया था। जैसे कि जो जजिया कर था वो गैर मुसलमानों से पर या हिंदुओं पर लगाया गया था, और इसको बहुत अधिक इसका हम देखते हैं कि टैक्सेशन का हम लोगों को उल्लेख नहीं मिलता है। जकात जो कर था वो लगाया जाता था मुसलमानों पे, जिसका कि कोई भी प्रॉपर्टी का अगर कोई उत्तराधिकारी नहीं होता था तो उसको एक हिस्सा जो पार्ट है अपना प्रॉपर्टी का वो उसको देना पड़ता था शासक को। खुम्स जो था, ये जैसा कि मैंने पहले पहले भी आपसे कहा कि जब भी कोई युद्ध में जो लूट का जो धन होता था उसको वहां से ले करके वितरित किया जाता था, शासक के अधीन भी और सैनिकों के अधीन भी इसे वितरित किया जाता था। एक बटा पांच भाग सुल्तान के पास जाता था और चार बटा पांच भाग जो था वो सैनिकों के बीच में वितरित किया जाता था। हालांकि अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में हम देखते हैं कि चार बटा पांच भाग जो था खुम्स का वो जाता था सुल्तान के पास में और एक बटा पांच भाग जो था वो सैनिकों के पास में जाता था। इसके अलावा जो खराज था, जो कि भूमि कर था, उसको भी वसूला जाता था हिंदुओं से भी और मुसलमानों से। हालांकि इसका जो दर था वो अलग अलग रहा था। हिंदुओं से वसूला जाता था एक बटा पांच भाग और मुसलमानों से एक बटा दस भाग जो है वो कर के रूप में वसूला जाता था। इसके अलावा हम देखते हैं कि फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में जो सिंचाई, जितने भी नहरों का निर्माण करवाया गया था फिरोज शाह तुगलक के द्वारा, उस पर भी टैक्सेशन लगाया गया था, जो कि उलेमाओं से समर्थन प्राप्त करके ही लगाया गया था। और जो सिंचाई कर था उसको हम हक ए शिर्ब के नाम से जानते हैं, जो कि उपज का एक बटा दस भाग वसूला जाता था। तो यहाँ पे देखा जा सकता है कि जो वहाँ पे अर्थव्यवस्था थी इसको भी सुचारू रूप से चलाने के लिए अन्य प्रकार के कई प्रकार के कर भी लगाए गए थे और लोगों की नियुक्ति भी की जाती थी इन करों को वसूलने के लिए। इसके अलावा जो प्रांतीय प्रशासन था उस पर भी विशेष ध्यान दिया गया था। यदि प्रांतीय प्रशासन के विषय में बात किया जाए तो यहाँ पे ये देखा जा सकता है कि जो केंद्र प्रशासन था उसका प्रतिबिंब ही हुआ करता था प्रांतीय प्रशासन। प्रांतीय प्रशासन में हम देखते हैं कि उसका विभाजन किया गया था यूनिट्स में, ताकि प्रशासनिक तंत्र जो था प्रांतों में उसको सुचारू रूप से चलाया जा सके। जैसा हम देखते हैं जो प्रांत थे उन्हें शिख कहा जाता था और शिख के जो प्रधान होते थे उन्हें शिखदर कहा जाता था। प्रांतों के अधीन सरकार काम करते थे सरकार को फिर परगनों में विभाजित किया गया था और परगनों के अलावा फिर इसे ग्राम में या गांव में विभाजित करने का हम लोगों को उल्लेख मिलता है। इल्तुतमिश के शासनकाल में जैसा कि हम जानते हैं कि पूरे साम्राज्य का विभाजन उसने इक्तों में किया था और इक्तों का जो प्रधान थे या iqta के जो प्रधान रहते थे उन्हें वली, मुक्ति या iqtadar के नाम से हम लोग जानते हैं। यदि हम दिल्ली सल्तनत के प्रशासनिक तंत्र के विषय में बात करते हैं तो यहाँ पे ये निश्चित तौर पे कहा जा सकता है कि हर्षवर्धन के शासनकाल के पश्चात जो एक राजनीतिक शून्यता आ गई थी, कोई भी एक निश्चित केंद्र में या प्रांत में प्रशासनिक तंत्र भारत में नहीं रहा था। दिल्ली सल्तनत के सुल्तान के आगमन के साथ में, या फिर यहाँ पे ये कहा जा सकता है कि दिल्ली सल्तनत के स्थापना के साथ में, यहाँ पे ये कहना गलत नहीं होगा कि एक जो राजनीतिक शून्यता भारत में आ गई थी उसको भरने का काम दिल्ली सल्तनत के शासकों ने किया था। यदि दिल्ली सल्तनत के जो शासन शासक थे उनके प्रशासनिक तंत्र के विषय में यदि बात किया जाए तो ये कहना गलत नहीं होगा कि समय समय पर अलग अलग विभागों का जरूर निर्माण किया गया था, परंतु फिर भी जो अब्बासी खलीफा थे उनके प्रशासनिक तंत्र का अनुसरण करते हुए भारत में एक ADMINISTRATIVE STRUCTURE का निर्माण किया गया था और उसी का अनुसरण करते हुए कुरान और हदीस और आप शरीयत के अनुसार प्रशासनिक तंत्र को चलाने का प्रयास इसे भारत में किया गया था। इसी के साथ मैं अपने इस चर्चा को यहीं पे विराम देती हूँ। Stay connected with me. Thank you.